अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome back to my channel food and health. आज की रेसिपी नॉनवेज लवर्स के लिए है। जो नॉनवेज खाते हैं तो उनको पता है कि kabab सबसे ज़्यादा उनकी फेवरेट चीज़ होती है और ये वाले kabab कुछ स्पेशल हैं, एक बहुत ही स्पेशल मसाले से बनाए गए हैं, इजी टू मेक हैं और इतने डिलीशियस और इतने ज़बरदस्त हैं कि आप एक बार इनको ज़रूर ट्राई करें। ये जूसी kabab आपको बेहद पसंद आने वाले हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। kabab की प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ चीज़ें चाहिए। उसके लिए ये मैंने थ्री मीडियम साइज़ की अनियन को रफली चॉप किया है, दो तीन हरी मिर्ची को कट कर लिया है और थोड़ा सा धनिया पत्ता और आधा नींबू। उसके बाद आधा किलो ये मैंने chicken लिया है जो कि बोनलेस है। इसको बहुत अच्छे से वॉश करके स्ट्रेनर में रख दिया, इसमें कोई पानी नहीं रहना चाहिए। अब करते हैं हम एक स्पेशल से मसाले की तैयारी। इसके लिए वन टीस्पून मैंने सौंफ ली है, टू टीस्पून इसमें ज़ीरा जाएगा और पाँच से छः काली मिर्च, दो लौंग, वन टीस्पून इसमें आप कसूरी मेथी ज़रूर डालें, थोड़ी सी, बहुत अच्छी खुशबू आती है। और एक बड़ी वाली काली इलायची को छील करके उसके दाने निकाल के इसमें ऐड कर दें। इसके बाद टू टीस्पून मैंने इसमें धनिए के बीज यानी कि साबुत धनिया टू टीस्पून ऐड कर दिया है। ये सारे मसाले बहुत धीमी आंच पे रोस्ट करने हैं। इनमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी तब तक, और बिल्कुल भी आंच हमें तेज़ नहीं करनी है, नहीं तो हमारे मसाले जल जाएंगे। हमें इनके एरोमा को मेंटेन करना है, इसलिए बहुत अच्छे से धीमी आंच पे इसको अच्छे से भून लीजिए। ठंडा होने के लिए इसको साइड में हम रख देंगे और इसको जार में ट्रांसफ़र करके छोड़ देंगे। इतने हम कर लेते हैं अपनी दूसरी प्रिपरेशन। मसाला ठंडा होने के बाद जब हम पीसते हैं तो बहुत अच्छा फ़ाइन एकदम ग्राइंड होता है। अब इसके बाद बारी आती है chicken को मिन्स करने की, और इसको भी इस चीज़ का ध्यान रखना है मिन्स करते टाइम कि बहुत ज़्यादा पेस्ट जैसा मिन्स नहीं करना है, इसमें हल्का सा कुछ रेशा रहना चाहिए, बस इतना। मैं चॉपर से इसको इस तरह से मिन्स कर रही हूँ। अगर आपके पास मिक्सी का ग्राइंडिंग जार है तो आप उसमें भी कर सकते हैं, ये बड़े आसानी से हो जाता है। सारे कीमे को इस तरह से थोड़ा ऊपर नीचे करते हुए, ताकि ये इकसार मिन्स हो, करने के बाद हम एक बोल में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये kabab की प्रिपरेशन बहुत जल्दी हो जाती है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो कभी ऐसा होता है कि अचानक से कोई गेस्ट आ रहे हैं तो आप इसको बना सकते हैं बिरयानी के साथ, या फिर आप बच्चों को भी बना के खिला सकते हैं। मेरा बेटा इसे बहुत शौक़ से खाता है, उसकी स्पेशल डिमांड पे मैंने ये बनाया है। उसको यही खाने थे, वो रोल की शेप में या फिर ऐसे ही, दोनों तरीके से उसको बेहद पसंद है। तो आप भी इसको ऐसे ट्राई कीजिएगा। जब कीमा तैयार हो जाएगा फिर हम इसमें जो हमने सब चीज़ें काट के रखी थी, हरी मिर्च, प्याज, हरा धनिया, इसको भी फाइनली चॉप कर लेंगे। इसका भी पेस्ट नहीं बनाना है, लेकिन बहुत अच्छे से इसको फाइनली चॉप कर लेना है। इसके बाद ये सारा मसाला जो हमने चॉप किया है इसके ऊपर डाल देंगे।
अगर हम पेस्ट जैसा बना लेंगे तो फिर वो kabab में वैसा टेस्ट नहीं देगा जैसा kabab में आता है, तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें। सारा मसाला इसके इसमें ऐड करने के बाद हम इसमें फिर कुछ और स्पाइसेस हैं जो ऐड करेंगे। अब हम देख लेते हैं अपना वो टिक्का मसाला जो अभी हमने रोस्ट करके रखा था वो ठंडा हो गया है बहुत अच्छे से, लेकिन दो इसमें एक स्पेशल इंग्रेडिएंट्स जाएंगे जिससे कि मसाला और बहुत अच्छा हो जाएगा। उसके लिए मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी ऐड की है और उसके बाद वन टीस्पून सॉल्ट। ये दोनों चीज़ें ऐड करने से हल्दी से कलर बहुत अच्छा आने वाला है और सॉल्ट ऐड करने से क्या होगा, ग्राइंडिंग बहुत बेहतरीन होगी, क्योंकि इस मसाले को हमें एकदम बारीक पीसना है, बिल्कुल भी दरदरा या मोटा नहीं रखना है। यही इसका मेन इंग्रेडिएंट है, यही इसका मेन मसाला है। ये हमने टिक्का मसाला तैयार किया है जो हम kabab में ऐड करेंगे। इसके बाद कुछ रह ही नहीं जाता है इसमें ऐड करने के लिए, बस दो तीन इंग्रेडिएंट और जाएंगे उसको हम ऐड करेंगे। ये भी हमने इसके ऊपर डाल दिए हैं। उसके बाद अब मैंने आधा लेमन इसमें स्क्वीज़ कर दिया है। लेमन जो है chicken को टेंडर करता है और उसको गलने में हेल्प करता है। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप वाइट विनेगर भी डाल सकते हैं, वन से लेके टू टीस्पून तक, दोनों में से कुछ भी आप डाल लीजिए। इसके बाद थ्री टीस्पून मैंने इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर दिया है, जिसकी वजह से अंदर से kabab मॉइस्ट रहेंगे, बिल्कुल भी रूखे नहीं बनेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त जूसी बनेंगे। फिर मैंने इसमें टू टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी ऐड कर दिया है। बस ये सारे स्पाइसेस हैं जो इस तरह से इसमें ऐड होंगे और थोड़े से चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है, अगर आपका दिल चाहे तो आप ऐड करें, नहीं है तो नहीं करें। बाकी स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बैलेंस कर लें, हरी मिर्च, लाल मिर्च, ये सब। इसके बाद हम इनकी मिक्सिंग करेंगे बहुत अच्छे से। चाहे तो आप चॉपर में भी कर सकते हैं, लेकिन उससे फिर ये डर है कि कहीं हमारा chicken ज़्यादा मिन्स ना हो जाए, इसलिए मैंने सारी चीज़ों को हैंड से मिक्स किया है और इससे क्या होगा, chicken का जो रेशा है वो भी मेंटेन रहेगा। अब एक प्लेट को ग्रीस करेंगे और हम kabab स्टिक्स बना के रख लेंगे। ये वाला पार्ट भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसको आप जो चाहे शेप दे सकते हैं। मैंने आइसक्रीम स्टिक्स ली हैं और इस पे बहुत आसान है, एक राउंड बॉल बना करके दोनों हाथ से उसको टैप करते हुए या तो आप लंबा बिल्कुल kabab की जैसी शेप दे दें उसको, या फिर जैसे आइसक्रीम होती है ना थोड़ी सी फ्लैट वैसी दे दें, क्योंकि बच्चे बड़े अट्रैक्ट होते हैं इस तरह की शेप से और स्टिक से उठा के खाने में बहुत मज़ा आता है उनको। मेरे बेटे ने बहुत एंजॉय किया। तो इस तरह से आप भी इनको बना सकते हैं। तो शेप आपकी मर्ज़ी, आप जो चाहें वो इसको दे दें।
मैंने कुछ बाद में जो थोड़ा सा इसमें से बच गया था मटेरियल उसके राउंड शेप में भी बना लिए थे, क्योंकि वही फिर डिमांड थी कि मुझे थोड़े से राउंड वाले भी चाहिए। तो जो kabab की नॉर्मल शेप होती है सीख kabab की, मैंने कुछ वैसे भी बना लिए थे। चलिए अब इनकी हम कर लेते हैं फ्राइंग। अब यहाँ पे सेकंड इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि इन kabab को सेकने के लिए बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, आ, क्योंकि थोड़ा ऑयल अंदर डला हुआ है, थोड़ा सा ऑयल हम बाहर एक नॉन स्टिक पैन में डालेंगे और बस इनको दोनों साइड से बहुत अच्छे से लो मीडियम फ्लेम पे हम इनको सेक लेंगे जब तक कि इन पे ऊपर सरफेस पे ग्रिल मार्क्स आ जाएं। जब ये बहुत अच्छे से हमें लगे काफ़ी हद तक पक गए हैं, सिक गए हैं, फिर हम थोड़ा इनको ढक के भी पका लेंगे, जिसकी वजह से ये कम्प्लीटली कुक हो जाएंगे। तो है ना ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो इसको जल्दी से लाइक शेयर करें और अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से उसे भी सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी कोई न्यू वीडियो आपसे मिस ना हो। ये कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं ना, देखिए। अब मैंने साइड में आप प्लेट में देख सकते हैं छोटे-छोटे मैंने राउंड सीख kabab वाली शेप में भी बना लिए हैं। अब इनको इस तरह से सेकने के बाद हम इनकी करेंगे प्लेटिंग। प्लेटिंग भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसके बाद हम इसमें दो इंग्रेडिएंट और डालेंगे जिससे इसका टेस्ट और एनहेंस होने वाला है। आप सैलड या चटनी के साथ सर्व करें। ग्रीन चटनी बनाएं, उसको दही में मिक्स करें और इसके बाद इंजॉय करें। आप as a starter, as a snacks या फिर इसको रोल बना करके जैसे मर्जी चाहे खाएं। और इसका टेस्ट और इन्हेंस करने के लिए आप कुछ लेमन ड्रॉप्स इस पे ऊपर से ड्रिजल करें, थोड़ा सा चाट मसाला डालें और बस उसके बाद ये kabab एकदम तैयार हैं। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएगी। और भी मेरे चैनल पे आपको बहुत सारी नॉनवेज रेसिपीज़ मिलेंगी, मटन की और chicken की, आप उनको भी देखना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल को विज़िट करें और ढेरों रेसिपीज़ वहाँ पे अवेलेबल हैं, आप उनको एक बार ज़रूर देखें। तो आ रहा है ना इनको देख के मुंह में पानी आपके भी, तो मुझे भी बहुत ज़्यादा ये टेम्पटिंग लग रहे हैं और बाकी में ये बेहद टेस्टी हैं। जितने ये देखने में शानदार हैं उतने ही ये खाने में जूसी हैं और सॉफ्ट हैं। तो बस इस तरह से लेमन डाला और थोड़ा चाट मसाला और इनको एंजॉय किया हमने। आप इन kabab को डीप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। हाफ डन कर लीजिए शैलो फ्राइंग में और उसके बाद ज़िप लॉक बैग में डाल करके या फिर एयर टाइट कंटेनर में डाल के आप फ्रीज़र में रख दीजिए। इससे आप महीना भर तक इनको स्टोर कर सकते हैं और जब आपका खाने का मन करे फ्रीज़र से बाहर निकालिए, डीफ्रॉस्ट कीजिए और उसके बाद कंप्लीट शैलो फ्राइंग करके आप इनको इंजॉय करें। तो इस तरह से आप इनको स्टोर भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने आपको तोड़ के दिखाया है, ये कितना ज़बरदस्त है। फिर मिलती हूँ ऐसी कोई और ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। Till then happy cooking, take care, अल्लाह हाफिज़।